Hello and welcome to all the things about cricket by J हम बात करेंगे सुपर सैटरडे के सेकेंड मैच की, जहाँ पर एक तरफ़ आरसीबी दूसरी तरफ़ है दिल्ली की टीम। आ, दोनों ही टीमें विनिंग मोमेंटम के साथ आ रही हैं। बट इस सीज़न में लास्ट मैच जो जीता था वो आरसीबी ने जीता था। लेकिन आ, अगर हम पिछले तीन चार साल के स्टार्ट्स निकालेंगे तो वहाँ पर दिल्ली का पलड़ा भारी नज़र आएगा। बट साइकोलॉजिकल एज एक चीज़ आरसीबी के लिए ये होगा कि वो तो पहली बात तो बेटर पोजीशन में है दिल्ली से, उनके दस पॉइंट है, दिल्ली के छह पॉइंट है और दूसरी बात दिल्ली को इस सीज़न में हरा चुके हैं। हाँ तो वो एक चीज़ ज़रूर होगी जो आरसीबी के लिए अच्छी होगी और बात करें तो दोनों ही टीमें विनिंग मोमेंटम के साथ आ रही हैं। लखनऊ जाके लखनऊ में हराया था आरसीबी की टीम ने लखनऊ को और झड़प तो आपको याद ही होगी Gambhir और कोहली वर्सेस वो इतना मतलब बहुत ज़्यादा वो चल गया था मोमेंट जो था, काफ़ी हीट मोमेंट रहा था वो। अब उनसे किस तरह से उससे बाहर निकल कर viratkohli आएँगे इस मैच में वो देखना दिलचस्प होगा। और दिल्ली क्या करेगी? दिल्ली पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है। Number one team Gujarat giants को हराया, गुजरात टाइटंस को हराया है तो वो थोड़ा सा एक कॉन्फिडेंस देगा ज़रूर उन्हें। आ, अगर ये मुकाबला वो जीतते हैं आ, तो एक मैच मात्र पीछे रह, रहेंगे आरसीबी से जीत के। आ, उनके दस होंगे उनके आठ होंगे। जबकि अगर हम बात करेंगे आरसीबी के लिए तो आरसीबी के लिए फ़िलहाल तो शायद कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेंगे जो मुझे लगता है। हाँ एक चेंजेस आप देख सकते हैं क्या आप केदार जाधव को ला सकते हैं क्योंकि मिडल ऑर्डर नहीं चल रहा है। आप किसकी जगह लाएँगे? प्रभु देसाई की जगह लाएँगे लोमरोर की जगह लाएँगे आ, वो कौन होगा? वो सारी की सारी चीज़ें ज़रूर रहेंगी। आ, मुझे पूछे तो मैं कहूँगा कि आप खिलाइए केदार जाधव को प्रभु देसाई देसाई को नीचे बैठा लिए क्योंकि आ, शायद वो एक्सपीरियंस केदार जाधव लेके आएँगे आप टीम आपकी टीम में और हो सकता है कि आपको वो बेटर करता हुआ दिखाई दे मिडल ऑर्डर जो कि अभी तक नहीं चल पा रहा था। बॉलिंग में आपको ज़्यादा कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है हसरंगा है आपके पास आपके पास सिराज है। शहबाज से आप बॉल नहीं डला रहे हैं शहबाज से आप बॉल डला सकते हैं जो मुझे लगता है। He could be a better choice अगर आप उनसे दो ओवर डलाते हैं तो चीज़ें आपके लिए शायद थोड़ी सी बेटर हो जाए लेकिन अभी तक उन्होंने वो काम नहीं किया है। बात करेंगे दिल्ली की। दिल्ली के लिए क्या? दिल्ली लास्ट मैच जीत कर आ रही है बैटिंग कंसर्न बना हुआ है। बॉलिंग ने टीम की अच्छा कर दिया है लगातार तीन चार मैचों से अच्छा करती आ रही है बॉलिंग जहाँ पर खलील भी वापस वापस आ गए हैं। नॉर्जे को हालाँकि तीन छक्के लास्ट ओवर में पड़ गए थे पर उससे पहले तक उन्होंने अच्छा किया था बट तो वो अच्छा चीज़ है इनके लिए। कुलदीप अच्छा कर रहे हैं अक्षय अच्छा कर रहे हैं अक्षर पटेल बापू ने अच्छा ही किया है। आ, तो बॉलिंग ठीक है इनकी इनको समस्या है बैटिंग में। बैटिंग नहीं चल रही ना वार्नर चल रहे हैं वार्नर पहले चल रहे हैं तो स्ट्राइक रेट की समस्या थी अब तो चल ही नहीं रहे। वहीं अगर हम बात करेंगे नीचे तो फिल सॉल्ट ने एक मैच में मारा उसके बाद नहीं चले तो क्या ये दोनों आज चलेंगे? क्या पृथ्वी शॉ को आप वापस लाएँगे? मुझे बहुत ज्यादा कोई कॉन्फिडेंस नहीं दे रहे प्रियम गर्ग। आप प्रियम को खिलाते हैं आप सरफराज को ले आते हैं इनको खिलाने से कोई मतलब ही नहीं बनता है। आप सीधे चेंजेस करिए आप पृथ्वी शॉ को ऊपर लाइए फिल सॉल्ट को तीन नंबर खिलाइए आपके लिए चीजें डिफरेंट होंगी। बट आप पता नहीं क्यों प्रियम गर्ग को तीन नंबर खिला रहे हैं। मतलब पृथ्वी आपको नहीं दे रहे थे बट प्रियम गर्ग क्या दे रहे मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा। तो वहाँ पर आपको चेंजेस करने की जरूरत है काफी ज्यादा। पृथ्वी ऊपर आते हैं तो आपकी बैटिंग लाइनअप थोड़ी सी अलग नजर आएगी।
तो वही सारी की सारी चीज़ें अब आप बताइए क्या लगता है आपको, क्या पृथ्वी शॉ खेलेंगे ये मैच या फिर नहीं? दिल्ली जीत रही है आरसीबी, जल्दी जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर।